हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का इंटरनेशनल फ्लाइटों की आज की इस नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग आ रही कई सारी लेटेस्ट खबरों की जानकारी लेने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आप सभी लोगों को ये जानकारी बताना चाहेंगे कि जो लोग ये सोच रहे हैं कि भारत और यूके के बीच में फ़्लाइटें बंद हो चुकी है, तो आपको बता दें कि भारत और यूके के बीच में अभी भी फ़्लाइटें चालू है। लेकिन इस समय केवल वेस्ट बंगाल ही एक ऐसा राज्य है जहां पर इस समय लोग यूके से ट्रैवल करके वेस्ट बंगाल में नहीं आ सकते हैं। लेकिन वेस्ट बंगाल से यदि आप यूके जाना चाहते हैं तो आप सभी लोगों के लिए अभी भी फ्लाइटें चालू है। वेस्ट बंगाल के कोलकाता Airport से एयर इंडिया अभी भी अपनी फ़्लाइट यूके के लिए चालू कर रही है। इसके साथ साथ दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगली अपडेट यहाँ पर कनाडा को लेकर जान लेते हैं। तो आपको बता दें कि भारत और कनाडा के बीच में एयर कनाडा और एयर इंडिया के द्वारा फ्लाइटें ऑपरेट की जा रही है, जहां पर आप इन दोनों एयरलाइंस कंपनी के माध्यम से भारत से कनाडा में अभी भी ट्रैवल करके जा सकते हैं। इसके अलावा एक और खबर यहाँ पर दुबई को लेकर जान लेते हैं, क्योंकि आप में से कई सारे लोग दुबई को लेकर भी सवाल पूछ रहे हैं। तो आपको बता दें कि भारत और दुबई के बीच में फ्लाइटें रेगुलर बेसिस पर ऑपरेट हो रही है, लेकिन दुबई की गवर्नमेंट ने यहाँ पर एक नया नियम लागू कर दिया है, जिस नियम के तहत यदि आप फुली वैक्सीनेटेड नहीं है तो अब आप दुबई में ट्रैवल करके नहीं जा सकेंगे। यानी कि भारत से केवल दुबई वही लोग ट्रैवल करके जा सकेंगे जो लोग फुली वैक्सीनेटेड होंगे। और इसके साथ साथ दुबई की गवर्नमेंट ने यह भी जानकारी दी है कि यदि आप भारत से दुबई ट्रैवल करके जा रहे हैं तो आप सभी लोगों को अपने साथ कोरोना वायरस का नेगेटिव रिपोर्ट लेकर ट्रैवल करना होगा। और दुबई Airport पर पहुंच जाने के बाद फिर दोबारा से आप सभी लोगों का वहां पर रैंडम बेसिस पर कोरोना वायरस का टेस्ट किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों एक और बड़ी खबर यहाँ पर सऊदी अरेबिया को लेकर जान लेते हैं। तो सऊदी अरेबिया में रोजाना बेसिस पर कोरोना के केसेस तेजी से बढ़ने शुरू हो गए हैं। बीते कल सऊदी में कोरोना के केसेस 1700 से भी ऊपर हो चुके हैं। जो कोरोना के केसेस पिछले 10 से 15 दिन में सऊदी में केवल 50 और 100 के आसपास ही रिपोर्ट किए जा रहे थे, अब उनकी संख्या यहाँ पर बढ़कर 1700 के आसपास हो चुकी है। तो इसको लेकर अब कई सारे लोगों के ये डाउट्स हैं कि क्या भारत और सऊदी अरेबिया के बीच में फ्लाइटें बंद हो जाएंगी। तो आपको बता दें कि सऊदी सरकार की तरफ से अभी तक फ्लाइटों के रिस्ट्रिक्शन को लेकर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं की गई है। यानी कि दोनों देशों के बीच में अभी भी एयर बबल्स के तहत फ्लाइटें ऑपरेट की जा रही है। यदि आप इस समय भारत में हैं और भारत से सऊदी जाना चाहते हैं तो आप एयर इंडिया की फ़्लाइट या फिर सऊदी एयरलाइंस की फ़्लाइट की बुकिंग करके भारत से सऊदी के लिए ट्रैवल कर सकते हैं। और इसके साथ साथ जो लोग सऊदी अरेबिया में हैं वो लोग भी सऊदी से भारत के लिए ट्रैवल करके आ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक और खबर यहाँ पर अफगानिस्तान को लेकर जान लेते हैं। तो अफगानिस्तान में तालिबान का शासन आने के बाद अब वहां पर पासपोर्ट केवल ऐसे लोगों का ही इशू किया जा रहा है जो लोग या तो बीमार हैं या फिर जो गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं, केवल ऐसे लोगों का ही पासपोर्ट इशू किया जा रहा था। जिसके बाद अब यहाँ पर कई सारे लोग फेक बीमारी का डॉक्यूमेंट दिखाकर अपने लिए पासपोर्ट बनवा रहे हैं, जिससे कि वो सभी लोग अफगानिस्तान से ट्रैवल करके दूसरे देशों में जा सकें। तो दोस्तों ये सारी खबरें थी इस वक्त की अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों से जिसकी जानकारी आप सभी लोगों को मिली है। वीडियो यदि आप लोगों को अच्छी लगी है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और ऐसी और लेटेस्ट खबरों को यदि आप रेगुलर बेसिस पर जानना चाहते हैं तो चैनल को जरूर फॉलो करके रखें।